Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे लाभ हानि के प्रश्नों की। इसमें आज मैं आपको दो टाइप क्लियर कराऊंगा लाभ हानि के, और ये दो टाइप वही हैं जो बार-बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, यही दो टाइप से। तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा ताकि कोई भी क्वेश्चन बचे ना आपसे। अगर बच गया और वही एग्जाम में आ गया तो आपका कितना बड़ा लॉस हो सकता है, ये बात आप खुद जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, किसी वस्तु को 900 में बेचने से प्राप्त लाभ उस वस्तु को 600 रुपए में बेचने पर हुई हानि का दो गुना है, इस वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? आप प्रश्न का लेवल समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इसमें क्या करेंगे, एक तरफ तो प्रॉफिट लिखेंगे और एक तरफ लिखना है आपको लॉस। मैं आपको जो सिखाना चाह रहा हूं बिल्कुल ट्रिक से सिखाना चाह रहा हूं। देखिए यहां पर मैं आपको सिखा रहा हूं हुई हानि का दो गुना है, यानी कि किसी वस्तु को अगर हम 900 रुपए में बेचेंगे तो जो लाभ हमें प्राप्त होगा उस वस्तु को 600 रुपए में बेचने पर जो हानि हुई है उसका दो गुना है, यानी कि हानि का दो गुना है लाभ। अगर हम मान लेते हैं हानि हमें एक रुपए की हो रही है तो लाभ दो गुना है, यानी कि लाभ कितना हो जाएगा हमें, दो गुना हो जाएगा। ठीक है, अब देखिएगा यहां पे हम करते क्या है, दोनों मूल्य का अंतर 600 और 900 का अंतर कितना आ जाएगा भैया, 300 आ जाएगा। दोनों मूल्य का अंतर करके हम रेशियो को जोड़ देंगे, यानी कि 2 और 1 कितना हो जाएगा, 3। तो इसमें 3 से डिवाइड कर दो, ये 100 बार में कट जाएगा। कट गया ना। अब 100 का मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो 100 हो जाएगा और इससे करेंगे तो 200 हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए आपसे कोई भी एक राशि ले लो दोनों में से कोई भी एक, और प्रश्न क्या कह रहा था उस बात को ध्यान में रखना। जैसे उसने बोला था कि उस वस्तु को अगर हम 600 रुपए में बेचने पर जो हानि हुई है उसका दो गुना है। कौन है दो गुना? लाभ। ठीक है, कौन है दो गुना? लाभ। अब देखना, हमने लॉस को निकाला क्या है 100 रुपए, प्रॉफिट को निकाला क्या है 200 रुपए। अगर मैं 600 रुपए में बेचूंगा तो मुझे लॉस कितने का होगा, 100 रुपए का होगा। ठीक है, तो मुझे क्या पूछ रहा है, क्रय मूल्य निकालना है, तो मुझे कॉस्ट प्राइस कैसे मालूम होगा, कॉस्ट प्राइस कैसे मालूम होगा, जितने रुपए में मैं वस्तु को बेच रहा हूं वो लिखूंगा, और जो मुझे हानि हो रही है 100 रुपए की हानि हो रही है मैं 100 लिखूंगा, दोनों को जोड़ दूंगा, मेरा कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगा कि नहीं। देखो 600 रुपए में जब मैं बेचता हूं तो 100 रुपए का मुझे लॉस होता है। अगर मैं 700 रुपए की चीज है, 600 में 100 जोड़ दूंगा 700। अब मैं 600 में जब बेच रहा था तो 100 का लॉस हो रहा था। अगर मैं 700 की चीज थी भाई 700 की चीज थी मेरी, 600 में बेच रहा था तभी तो मुझे 100 रुपए का लॉस हो रहा था, तो क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस मेरा 700 रुपए है, ये मुझे पता लग गया। अब मैं इस मूल्य से निकालूं चाहे इस मूल्य से निकालूं कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों से आंसर सेम आ जाएगा, दोनों से। जैसे मैं मान लेता हूं कॉस्ट प्राइस ही तो निकालना है मुझे, मैं 900 रुपए ले लेता हूं, कितना ले लेता हूं, 900 रुपया। जब मैं 900 रुपए में बेचता हूं तो मुझे लाभ उस वस्तु को 600 में बेचने हुई का दो गुना हो रहा है, प्रॉफिट कितना हो रहा है, 200 रुपए का प्रॉफिट भाई मुझे कितना हो रहा है, 200 रुपए का। तो मैं क्या करूंगा, प्रॉफिट को इसमें से घटा दूंगा। भाई इसमें 200 रुपए का प्रॉफिट मेरा शामिल है तो मैं 200 रुपए प्रॉफिट का घटा दूंगा, तो कॉस्ट प्राइस मुझे पता चल लेगा, 900 में से 200 प्रॉफिट का घटा दूंगा, इसका मतलब 700 रुपए मेरा कॉस्ट प्राइस है। मैं दोनों में से कोई सा भी मूल्य लेकर के सवाल को कर सकता हूं। बस आपको तरीका क्या रखना है कि दोनों का कर दीजिए अंतर और दोनों अनुपातों को जोड़ के डिवाइड कर दो, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, 540 रुपए में एक वस्तु को बेचने पर प्राप्त लाभ उसी वस्तु को 360 रुपए में बेचने पर हुई नुकसान का दोगुना है, वस्तु के क्रय मूल्य का पता लगाओ। तरीका वही बता रहा हूं, एक तरफ प्रॉफिट लिखना है, एक तरफ लॉस लिख लेना है, ठीक है। देखिए नुकसान का क्या है, दो गुना, कौन है दो गुना, प्रॉफिट, यानी कि नुकसान एक का तो प्रॉफिट दो गुना है, दो हो जाएगा। दोनों मूल्य का अंतर लिखेंगे, 180 आ जाएगा दोनों मूल्य का अंतर। और मैंने बताया कि दोनों अनुपात को जोड़ के डिवाइड कर देना है, दोनों अनुपात को जोड़ूंगा तीन, तीन छिंग अठारह और एक जीरो साठ बार में कट गया। साठ का मल्टीप्लाई एक से करूं साठ और दो से करूं तो 120 हो जाएगा, ठीक है। 360 रुपया मैंने ले लिया, मैंने क्या ले लिया, 360 रुपया ले लिया। 360 रुपए में बेचने पर हुई नुकसान का दोगुना है। नुकसान कितने का हो रहा है भाई मुझे, 60 रुपए का। जब मैं 360 में बेच रहा हूं तो नुकसान मुझे 60 रुपए का है, तो इसका मतलब अगर मैं इसमें 60 और जोड़ दूंगा तो मुझे नुकसान नहीं होगा, मेरा कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो मेरा कॉस्ट प्राइस भाई क्या हो गया, 360 में 60 जोड़ दो, 420 मेरा कॉस्ट प्राइस हो गया। भाई मैं 360 में जब बेच रहा था तो मुझे 60 रुपए का नुकसान था, अब मैं 60 इसमें जोड़ दूंगा तो मुझे कोई नुकसान नहीं होगा। इस वाले मूल्य से निकाला है मैंने, चाहूं तो मैं इस वाले से भी निकाल सकता हूं। कॉस्ट प्राइस को देखिए, कॉस्ट प्राइस बराबर 540 में जब हम बेचते हैं तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है, 120 का, यानी कि इसमें मेरा 120 रुपए का प्रॉफिट शामिल है। तो 120 को मैं क्या करूंगा, इसमें से माइनस कर देता हूं, 540 में से 120 को घटा देता हूं, जीरो का जीरो आ जाएगा, चार में से देखो दो जाएगा तो दो, पांच में से एक जाएगा चार, कितना निकल के आया कॉस्ट प्राइस 420। यानी कि दोनों मूल्य में से कोई सा भी मूल्य लेकर के आप कॉस्ट प्राइस पता कर सकते हैं। तो यहां पे कॉस्ट प्राइस 420 है, मतलब पहला ऑप्शन आपका सही जवाब।
जैसे जैसे वीडियो में आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपका कंसेप्ट क्लियर होते चले जाएंगे। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, जब एक वस्तु को 800 रुपए में बेचा जाता है तो उस पर मिलने वाला लाभ जब उसी को 275 रुपए में बेचा जाता है उससे होने वाली हानि का 20 गुना है। जो लाभ है वो हानि का 20 गुना है, जो प्रॉफिट है वो लॉस का 20 गुना है। अगर लॉस एक रुपया है तो प्रॉफिट 20 गुना है, मतलब 20 हो जाएगा। इतना तो क्लियर हो गया ना सभी को, ठीक है। अब करते क्या है, तरीका क्या है, दोनों का अंतर। भाई दोनों का अंतर करेंगे तो ये अंतर आ जाएगा मेरा 525 का। जब यहां अंतर कर लिया, अब इन दोनों को जोड़ लूं तो 21 हो जाएगा और 21 से 525 25 बार में ये कट जाएगा। कट गया कि नहीं कट गया? 25 बार में कट गया। अब 25 का मल्टीप्लाई मैं 1 से करूंगा तो 25 हो जाएगा, 25 हो गया ना। और इससे करूंगा 25 दूने का 50 और 0 यानी कि 500 हो जाएगा। अब मुझे कॉस्ट प्राइस निकालना है। मुझे क्या निकालना है? कॉस्ट प्राइस। कैसे निकालूंगा? जब मैं 275 रुपए में बेच रहा था तो होने वाली हानि का 20 गुना है। 275 में जब मैंने बेचा तो देखो कितने बेचा मैंने, 275 में, तो मुझे लॉस कितने का हो रहा है, 25 रुपए का। तो मैं इसमें 25 अगर और जोड़ दूंगा तो मुझे लॉस नहीं होगा। कॉस्ट प्राइस मेरा निकल के आ गया, 275 में 25 जोड़ दूंगा, कॉस्ट प्राइस मेरा 300 रुपया। ठीक है, कॉस्ट प्राइस मेरा 300 रुपया है। अब 300 रुपए का क्या निकालना है, 20% का लाभ चाहिए मुझे। तो मुझे कॉस्ट प्राइस मेरा कितना भाई, 300 रुपये है। कॉस्ट प्राइस क्या होता है, 100% का मान, और इस 100% का मुझे क्या चाहिए, 20% का लाभ। तो 100 की चीज को आप 120% में बेचेंगे, परसेंट का मतलब बटे में 100, डायरेक्ट कर दो मल्टीप्लाई, दो जीरो से दो जीरो कर दो, बारह दूनी चौबीस, बारह त्रिका छत्तीस और एक ही जीरो, तीन सौ साठ रुपया आ गया आंसर। 360 आ गया कि नहीं आ गया? अब देखो 20% लाभ निकालने के लिए क्या करते, आप 300 का पहले 20% निकालेंगे, 60 रुपये आ जाएगा, फिर 60 को 300 में जोड़ेंगे, फिर 360 आ जाएगा। अब ये 20% लाभ चाहिए तो 20% लाभ का मतलब है 100 की चीज को 120 में बेचना, तो मैं सीधा 120 में बेच दे रहा हूं, ये 100% का मान है, उसको 120 में बेचूंगा तो मुझे 20% लाभ हो जाएगा। क्लियर है ना, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? 360 रुपए बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु को 800 रुपए में बेचने पर जो हानि होती है वह 1246 रुपए में बेचने पर हुआ लाभ से 23% ज्यादा है। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। एक तरफ प्रॉफिट लिखिए, एक तरफ लॉस लिखिए। अब यहां पे क्या है, जो लाभ हुआ 23% ज्यादा है, प्रश्न को हमेशा ध्यानपूर्वक पढ़ें, प्रश्न में कभी कोई गलती ना करें। जब हम किसी वस्तु को आठ सौ रुपए में बेचने पर जो हमें हानि हो रही है, जो हानि हो रही है हमें, वह बारह सौ छियालीस रुपए में बेचने पर जो लाभ होगा उसका तेईस परसेंट है। यानी कि अगर हमें प्रॉफिट सौ का हुआ है, सौ परसेंट का प्रॉफिट है, तो लॉस कितना हो जाएगा? एक सौ तेईस परसेंट। क्योंकि हमारे पास जो हानि है, जो हानि है वो लाभ से तेईस परसेंट ज्यादा है। तो देखो सौ से तेईस परसेंट ज्यादा का मतलब एक सौ तेईस हो जाएगा। क्लियर है ना इतनी बात? चलो अब क्या करते हैं हम, दोनों का अंतर आठ सौ और बारह सौ छियालीस का अंतर कितना हो जाएगा? चार सौ छियालीस हो जाएगा। और दोनों को जोड़ के डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा दो सौ तेईस। दो सौ तेईस से चार सौ छियालीस दो बार में कट जाएगा। अब दो का मल्टीप्लाई में एक सौ तेईस से करूं तो ये दो सौ छियालीस हो जाएगा और सौ से करूं तो ये दो सौ हो जाएगा। ठीक है, कितने में बेच रहे थे भाई हम? बारह सौ छियालीस रुपए में बेच रहे हैं। कॉस्ट प्राइस निकाल लो, कॉस्ट प्राइस कितने बेच रहे हैं? बारह सौ छियालीस में जब हम बेच रहे हैं तो जो हमें लाभ हुआ है वो तेईस परसेंट ज्यादा है। ठीक है, यानी कि हानि हमारी उस लाभ से तेईस परसेंट ज्यादा है। अब यहां पे देखो, ये मेरा लाभ वाला है ना, प्रॉफिट मुझे कितने का हो रहा है? दो सौ का, यानी कि बारह सौ छियालीस में मेरा दो सौ रुपया प्रॉफिट का शामिल है, तो मैं इस दो सौ रुपये को माइनस कर दूंगा, प्रॉफिट को हटा दूंगा, तो कॉस्ट प्राइस मुझे पता लग जाएगा एक हजार छियालीस मेरा कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। सवाल खत्म। दोनों में से कोई सा भी मूल्य लेकर के सवाल कर सकते हैं हम। मैं ये वाला मूल्य लेकर भी कर सकता हूं, कॉस्ट प्राइस निकालना है मुझे, आठ सौ रुपये मैंने ले लिया, ठीक है, ये अब लॉस हो रहा था हानि, ठीक है, लॉस हो रहा था हानि, आठ सौ रुपये मैंने ले लिया। अब देखो आठ सौ रुपये मैंने ले लिया है, ठीक है, आठ सौ रुपये में ले लिया है, और हानि मुझे कितने का हो रहा है, लॉस कितने का हो रहा है, दो सौ छियालीस रुपए का। अब दो सौ छियालीस रुपए का मुझे लॉस हो रहा है, अगर मैं इसमें दो सौ छियालीस जोड़ दूंगा तो मुझे लॉस नहीं होगा। तो इसका मतलब मेरा कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, आठ सौ में दो सौ छियालीस जोड़ूंगा एक हजार छियालीस, यानी कि वो चीज मेरी एक हजार छियालीस रुपए की थी और उसे मैं आठ सौ रुपए में बेच रहा था, तो मुझे दो सौ छियालीस का नुकसान हो रहा था। सवाल सभी को समझ में आया? चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अनिल ने कुछ लाभ में चार सौ अस्सी रुपए में एक वस्तु बेचा। अगर उसने इस चार सौ रुपए में बेचा होता तो शुरुआती लाभ के एक तिहाई के बराबर नुकसान होता है। वस्तु का लागत मूल्य क्या था? देखो लाभ के एक तिहाई के बराबर नुकसान है, कितना? एक तिहाई के बराबर है लाभ के। तो हम उस लाभ को कितना मान सकते हैं? ऐसा मान सकते हैं जो तीन से कट जाए, जैसे तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह, कुछ भी मान सकते हैं जो तीन से कट जाए। तो मैं सबसे छोटी संख्या अगर मान लेता हूं तीन, तो कटने में आसानी होगी और सवाल छोटा हो जाएगा। तो मैं मान लेता हूं तीन का एक तिहाई है, लाभ के एक तिहाई ना, यानी कि लाभ मैंने मान लिया उसको तीन। ठीक है, एक तरफ प्रॉफिट लिखूं, एक तरफ लॉस।
लॉस कितना? एक, तो प्रॉफिट कितना? एक तिहाई यानी कि तीन हो जाएगा। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं भाई, देखो तीन से तीन कट गया, एक लॉस हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। चलिए अब क्या होगा, दोनों मूल्य का अंतर 480 और 400 का अंतर आ जाएगा 80, और दोनों अनुपात को जोड़ के डिवाइड कर दो, ये 20 बार में कट जाएगा। 20 का मल्टीप्लाई एक से करो तो 20 हो जाएगा। चलिए यहां पे आपको 400 रुपए में जब बेचा था तो जो लाभ है उसका एक तिहाई हमें नुकसान हो रहा था। 400 रुपए में जब बेच रहे थे, 400 रुपए में जब बेच रहे थे तो हमें नुकसान हो रहा था। तो देखो मैं कॉस्ट प्राइस निकाल सकता हूं आराम से। जब हम 400 में बेच रहे हैं तो हमें नुकसान हो रहा है ना, कितने का नुकसान हो रहा है, कितने का लॉस हो रहा है, 20 का। अगर मैं इसमें 20 और जोड़ दूंगा तो मुझे नुकसान नहीं होगा। तो कॉस्ट प्राइस मेरा आराम से निकल के आ जाएगा 420 रुपया। आराम से कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया कि नहीं, 420 रुपया, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और मैंने आपको सिखा दिया है, चाहे ये वाला मूल्य लेकर के ले लो, चाहे ये वाला मूल्य ले लो, दोनों से आप निकाल सकते हो कॉस्ट प्राइस। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक वस्तु को 13,400 में बेचने से होने वाला लाभ 11,600 में उसी वस्तु को बेचने पर हुए हानि के बराबर है। अगर इसे 14,750 रुपए में बेचा जाता है तो लाभ क्या होगा? लाभ पूछ रहा है। देखो यहां पे प्रॉफिट और लॉस उसने क्या कर दिया है, बराबर। प्रॉफिट और लॉस को उसने बराबर कर दिया। अगर एक का लॉस है तो एक का ही प्रॉफिट है, उसने प्रॉफिट और लॉस को यहां बराबर कर दिया है। कह रहा है होने वाला लाभ 11,600 में वस्तु बेचने वाली हुई हानि के बराबर है, प्रॉफिट और लॉस बराबर है। कर लो, कोई बात नहीं, दोनों का अंतर कर लेंगे, दोनों मूल्य क्या, 13,400 11,600 का अंतर आ जाएगा 1,800। ठीक है, दोनों का अंतर 1800, दोनों अनुपात को जोड़ के डिवाइड कर देंगे, दो निम अठारह, दो जीरो यानी कि नौ सौ, नौ सौ का मल्टीप्लाई एक से कर देंगे तो ये 900 ही हो जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या निकालना है, लाभ क्या होगा, हमें पूछा लाभ, तो सबसे पहले हम कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं। कॉस्ट प्राइस निकालेंगे। चलो ये हमारा कितना था, 11,600, 11,600 हम कितने बेच रहे थे, 11,600 में जब हम बेच रहे हैं, जब हम 11,600 में बेच रहे हैं तो हमें क्या होगा, 11,600 में बेचने पर, वस्तु को बेचने पर हुए हानि के बराबर है। किसके बराबर है भाई, हानि के बराबर है। तो चलिए कितने की हानि हो रही है, कितने का लॉस हो रहा है, 900 रुपए का लॉस हो रहा है। तो 11,600 में बेचना तभी तो लॉस हो रहा है 900 का। तो अगर ये 900 रुपए मैं इसमें जोड़ दूंगा तो मुझे लॉस नहीं होगा। तो कॉस्ट प्राइस मेरा कितना हो जाएगा, 11,600 में 900 रुपया जोड़ दूंगा तो ये हो जाएगा 12,500। ये मेरा कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया। ठीक है, ये मेरा कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया। अब इसी कॉस्ट प्राइस की चीज को हम 14,750 रुपए में बेचेंगे। 12,500 की चीज को 14,750 रुपए में बेचेंगे तो लाभ क्या होगा, 12,500 की चीज को 14,750 में बेचेंगे तो 2,250 रुपए का फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा भाई। 12,500 रुपए की चीज है, बेच रहे हैं 14,750 में तो 2,250 का फायदा हो रहा है सीधा सीधा। डी ऑप्शन सही है हमारा।
तो प्रश्न वो कैसे भी दे सकता है घुमा फिरा के, आपको बस प्रश्नों को सही से पढ़ना है, समझना है, तरीका हम आपको बता रहे हैं जिससे कोई गलती आपको नहीं करनी है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है एक सौ तेईस दशमलव चालीस रुपए में एक वस्तु को बेचने पर लाभ एक सौ आठ रुपए में इसे बेचने पर हुए नुकसान की राशि से बीस परसेंट अधिक है। यदि वस्तु एक सौ बीस दशमलव सात पांच में बेचा जाए तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा? देखो यहां प्रश्न बहुत अच्छा है। आपके पास सबसे पहले प्रॉफिट और लॉस लिखें, profit loss लिख लिया, बीस परसेंट अधिक है राशि से, जो नुकसान है ना, नुकसान की राशि से बीस परसेंट अधिक है, तो आपको क्या करना है ऐसे प्रश्न में बीस परसेंट का जो फ्रैक्शन वैल्यू वो क्या होता है, एक बट्टे पांच, यानी कि पांच रुपए की चीज पर एक रुपए का फायदा, पांच रुपए की चीज पर एक रुपए का फायदा ना, पांच रुपए की चीज पर एक रुपए का फायदा, क्लियर है। तो फायदा का मतलब क्या, पांच की चीज थी एक रुपए का फायदा, यानी कि उसे आप छह रुपए में बेच रहे हैं तो छह बट्टे पांच हो जाएगा, यानी कि छह अनुपाते पांच। इस तरीके से आप इसको लिखिए। लिखने के बाद में क्या करना है, सेम तरीका है, इसका और इसका दोनों का अंतर कर दीजिए, अंतर आ जाएगा पंद्रह दशमलव चार का, दोनों को जोड़ के डिवाइड करो, छह और पांच ग्यारह, ग्यारह से डिवाइड में करूंगा जब इसमें तो ये आ जाएगा आपका ग्यारह एकम ग्यारह, चार बचेगा चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, यानी कि एक दशमलव चार। एक दशमलव चार का मल्टीप्लाई इससे कर दूं, चौदह पंजे सत्तर, यानी कि सात दशमलव जीरो का मतलब सात आ गया, सात आ गया ना। कितने बेच रहे थे, एक सौ आठ में, कॉस्ट प्राइस निकाल लो आप आसानी से, एक सौ आठ में बेच रहे थे तो नुकसान कितने का, सात रुपए का। अगर मैं इसमें सात रुपया और जोड़ दूंगा तो मेरा नुकसान नहीं होगा, तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ पंद्रह रुपए। कॉस्ट प्राइस हो गया मेरा एक सौ पंद्रह रुपया, लेकिन मुझसे यहां पे कॉस्ट प्राइस नहीं पूछा। कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है क्या, नहीं पूछा। वो पूछ रहा है कि यदि उस वस्तु को एक सौ बीस दशमलव सात पांच में बेचा जाए तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा। यानी कि वो वस्तु है मेरी एक सौ पंद्रह रुपए की और मैं बेचू कितने में, उसे एक सौ बीस दशमलव सात पांच में बेचूंगा तो मुझे रुपए में कितना फायदा होगा, ये देखिए पांच दशमलव सात पांच का फायदा होगा मुझे रुपए में, ठीक है। लेकिन प्रतिशत में पूछ रहा है तो प्रतिशत में निकालने के लिए जो फायदा है उसे जो कॉस्ट प्राइस है उससे डिवाइड कर देंगे, एक सौ पंद्रह से डिवाइड कर दो, प्रतिशत के लिए सौ से मल्टीप्लाई। अब सीधा सीधा सवाल है, दशमलव को हटाएंगे, दो संख्या तो दो जीरो आ गई। अब दो जीरो से सीधा सीधा मैं ये दो जीरो कटा देता हूं, कटा दिया मैंने दो जीरो, और एक सौ पंद्रह से पांच सौ पिचहत्तर सीधा सीधा पांच बार में कटेगा, मतलब पांच परसेंट का लाभ हो जाएगा। पांच परसेंट का लाभ भी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। सभी को समझ में आ गया ना।
जो कॉन्सेप्ट है अभी तक जिससे करते आ रहे हैं उसी से कर रहे हैं, कोई दिक्कत यहां पे नहीं आनी चाहिए। तो मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि दो टाइप बताऊंगा मैं आपको लाभ हानि के, जो इंपॉर्टेंट टाइप है वो बताऊंगा। तो एक टाइप तो हो गया यहां तक क्लियर, ठीक है, एक टाइप, ये पहला टाइप समझ लीजिए, ये पहला टाइप आपका हो गया यहां तक क्लियर। अब मैं बात करता हूं दूसरे टाइप की। दूसरे टाइप के क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देख लीजिए, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, अनिल आठ रुपए में छह की दर पर कुछ वस्तुएं खरीदता है और उन्हें बारह रुपए में दस की दर पर बेचता है, उसका प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करें। यह प्रश्न बहुत बच्चों को आते होंगे करने, लेकिन अगर आपने ये सोचकर मिस कर दिया ना वीडियो के ये तो हमें आता है, अब हमें क्या जरूरत है देखने की, तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। पूरा वीडियो देखिए। अभी इसी वीडियो में आगे ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं, क्वेश्चन यही रहेगा, लेकिन जो तरीका आप जानते हो उससे सॉल्व नहीं कर पाओगे। देखते रहिए वीडियो को आगे। आप देखो, तरीका मैंने पहले बताया है कि रुपए वस्तु, रुपए वस्तु लिख लीजिए। रुपए के नीचे रुपए, कितने रुपए हैं? आठ रुपए। आठ रुपए में वस्तु कितनी है? छह। बाद में कितने रुपए हैं? बारह रुपए, और वस्तु है दस। सही फॉर्म में हमने लिख लिया, रुपए के नीचे रुपए, वस्तु के नीचे वस्तु। अब पहले बीच वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई कीजिए, बारह छिंग बहत्तर हो जाएगा। माइनस करते हैं बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, यानी कि आठ का दस से मल्टीप्लाई करूंगा अस्सी, और बटे में आता है बाहर वाली संख्या का मल्टीप्लाई और गुने सौ, प्रतिशत के लिए गुने सौ। अब बहत्तर में से माइनस का अस्सी घटाएंगे तो माइनस का आठ बचेगा, और माइनस बचने का मतलब है कि इसमें हानि होगा, यानी कि लाभ नहीं होगा। ये लाभ वाला ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। बटे में कितना है? अस्सी गुने कितना? सौ। आठ एकम आठ, आठ से अस्सी दस बार में गया, और दस से सौ दस बार में गया, माइनस एक का मल्टीप्लाई दस से होगा तो माइनस का दस, यानी कि दस परसेंट का हानि हो जाएगा। दस परसेंट का हानि, पहला ऑप्शन सही जवाब। अब यह तरीका आपको आता है, ठीक है। आगे जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो इस तरीके से हल नहीं हो पाएंगे, ठीक है, इसलिए कह रहा हूं पूरा वीडियो देखिए। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अजय नब्बे रुपए में अठारह संतरे खरीदता है और पंद्रह संतरे एक सौ पांच रुपए में बेचता है, तो उसके लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। चलिए, रुपए वस्तु, रुपए वस्तु, नब्बे रुपए वस्तु कितनी? अठारह, बाद में एक सौ पांच रुपए हैं, एक सौ पांच रुपए वस्तु पंद्रह, आगे पीछे लिख दिया है तो आप गड़बड़ मत कर देना, ठीक है। चलो पहले बीच वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई करेंगे, अठारह और एक सौ पांच का मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह पंजे नब्बे का जीरो, कैरी का नौ, अठारह का दस से करेंगे एक सौ अस्सी और कैरी का नौ मतलब एक सौ नवासी। माइनस करेंगे बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, पंद्रह छिक्के नब्बे और एक जीरो यानी कि नौ सौ हो जाएगा।
पंद्रह निम्मा, ओ सॉरी नौ सौ नहीं, पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस आएगा ये, एक सौ पैंतीस और एक ही जीरो यानी कि तेरह सौ पचास, सॉरी गलती हो गया, बटे में तेरह सौ पचास यानी कि बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई आता है गुने सौ। अब अठारह सौ नब्बे में से तेरह सौ पांच को घटा देंगे, बचेगा कितना पांच सौ चालीस, बटे में कितना है तेरह सौ पचास गुने कितना है सौ। चलो जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, नौ से कटाऊंगा नौ छिक्के चौवन, नौ एक कम नौ, चार बचेगा पैंतालीस, नौ पंजे पैंतालीस, पंद्रह बार में कट गया। चलो तीन से कटाऊंगा या पांच से, पांच से कटाता हूं, पांच त्रिक का पंद्रह, पांच से सौ कट जाएगा बीस बार में, और तीन से छह कट जाएगा दो बार में, बीस का दो से मल्टीप्लाई कर दो, बीस दूने का चालीस, यानी कि चालीस परसेंट का लाभ है। डी ऑप्शन सही जवाब। इस बार माइनस करने पे आंसर प्लस में आया था, प्लस में आने का मतलब है लाभ होगा और माइनस में आने का मतलब है हानि होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, दस रुपए में ग्यारह की दर से कुछ वस्तु खरीदी गई और ग्यारह रुपए में दस के हिसाब से बेच दी, लाभ या हानि प्रतिशत बताइए। चलिए फिर से मैं वही तरीका लगाता हूं, रुपए वस्तु रुपए वस्तु, रुपए कितने हैं दस, वस्तु है ग्यारह, बाद में रुपए ग्यारह वस्तु दस, अंदर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस माइनस बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई सौ हो जाएगा, बटे में बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई सौ गुने सौ, एक सौ इक्कीस में से सौ जाएगा तो इक्कीस बचेगा, बटे में कितना सौ गुने कितना सौ, सौ से सौ कट गया, बचा कितना इक्कीस, यानी कि जो लाभ है वो इक्कीस परसेंट का है। डी ऑप्शन सही जवाब। जब तरीका आप सीख गए हो और तरीके से सेटिस्फाई हो गए हो और आंसर भी चुटकियों में सॉल्व कर सकते हो, तो फिर टाइम क्यों लेना भाई, टाइम नहीं लेना, फिर आंसर आ गया इक्कीस परसेंट हमारा बिल्कुल सही है। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक सौ नवासी रुपए में छत्तीस के हिसाब से कुछ वस्तु खरीदी और एक सौ नवासी में एक पैंतालीस के हिसाब से हमने बेच दी, तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। अच्छा सवाल भाई, तरीका मैं वही लगाऊंगा अभी तक, रुपए वस्तु रुपए वस्तु, रुपए कितने हैं वन एट्टी नाइन, वस्तु है छत्तीस, बाद में फिर से रुपए उतने ही हैं एट्टी नाइन, वस्तु हो गई पैंतालीस। तरीका आपको मालूम है, सबसे पहले बीच वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, ठीक है, सबसे पहले बीच वाली संख्याओं का, यानी कि छत्तीस मल्टीप्लाई वन एट्टी नाइन यही है, माइनस करते हैं बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, यानी कि वन एट्टी नाइन मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव, और बटे में बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, यानी कि वन एट्टी नाइन मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव, और प्रतिशत के लिए क्या करते हैं हम सौ से मल्टीप्लाई। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब इनको मल्टीप्लाई करने में आपको बहुत समय लग जाएगा, तो समय बचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इनको काट के छोटा कर लेंगे, समय बचाने के लिए। चाहिए कटा काट के छोटा कर लेंगे ना। चलो नौ से कटाऊंगा मैं, नौ चौके छत्तीस, ठीक है, नौ चौके छत्तीस कटेगा, और नौ से, से कटाऊंगा नौ दूनी अठारह, नौ एक कम नौ, ये भी कटेगा आपका नौ दूनी अठारह, नौ एक कम नौ, और नौ से कटेगा नौ पंजे पैंतालीस, ये भी कटेगा इक्कीस बार में, और ये नौ पंजे पैंतालीस, ठीक है।
अब आसानी से हो जाएगा। चलो इक्कीस चौके चौरासी माइनस इक्कीस पंजे एक सौ पांच मल्टीप्लाई में इक्कीस पंजे एक सौ पांच और गुने सौ, वही वैल्यू आ गई। बाहर वाली संख्याओं का गुना बट्टे में बाहर वाली संख्या गुना सेम है, वही संख्या आ जाती है कट के। अब देखो चौरासी रुपए और ये एक सौ पांच, चौरासी में से माइनस के ज्यादा है, कितना ज्यादा है, माइनस का इक्कीस ज्यादा है। चौरासी में से माइनस के एक सौ पांच घटाऊंगा तो माइनस का इक्कीस बचेगा, माइनस में आने का मतलब है हानि होगा, हानि होगा, ठीक है। बटे में कितना है एक सौ पांच गुने कितना सौ, इक्कीस एकम इक्कीस, इक्कीस से एक सौ पांच कट जाएगा पांच बार में, पांच से सौ कट जाएगा बीस बार में, बीस का मल्टीप्लाई एक से करो तो बीस ही आ जाएगा, लेकिन माइनस का बीस आएगा, यानी कि जो हानि होगा वो बीस परसेंट का होगा, हानि जो होगा वो बीस परसेंट का होगा। यह प्रश्न का सही जवाब है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, जिस प्रश्न की मैं बात कर रहा था यह वही प्रश्न आ गया। अभी तक जो तरीका लगा रहे थे ना उससे नहीं होगा। ग्यारह रुपए में सात के हिसाब से कुछ संतरे खरीदे और तीन रुपए में दो के हिसाब से बेच दिए तो तीस रुपए की हानि हुई, तो बताओ उसने कितने संतरे बेचे। ऐसा प्रश्न जब आ जाता है ना तो नींदें उड़ जाती हैं, समझ लो। तरीका देखिए, रुपए वस्तु रुपए वस्तु, रुपए ग्यारह वस्तु सात, बाद में रुपए तीन वस्तु दो हो गई। यही तो था सवाल अभी तक। अब इसमें जो तरीका हम अभी तक लगा रहे थे वो तरीका इसमें नहीं लगेगा। जो अभी तक हम तरीका लगा रहे थे वो तरीका इसमें नहीं लगेगा। चाहो तो लगा के देख लो। अंदर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई सात या इक्कीस, माइनस करेंगे बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई ग्यारह दूनी का बाईस, बटे में बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई गुने सौ, इक्कीस में से चला जाएगा ये माइनस का एक बचेगा, बटे में बाईस गुने सौ, आएगा ही नहीं आंसर। आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, आएगा ही नहीं। ये तरीका यहां पे काम नहीं करेगा, ठीक है। अब बस ये तरीका कहां तक काम करता है वहां तक रखिए, ठीक है। इसको तो काट दो, ये काम नहीं कर रहा। चलिए अंदर वाली संख्याओं का सात तिया हो गया इक्कीस, ठीक है। माइनस करते हैं बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, माइनस करते हैं बाहर वाली संख्या में, यानी कि ग्यारह दूनी का बाईस। अब देखना यहीं तक रखना है बस, इस तरीकों को यहीं तक। अब ग्यारह में से मैं माइनस बारह को घटाऊंगा तो माइनस का एक बचेगा, माइनस का एक बचेगा और माइनस का एक बचेगा, ठीक है, इतना क्लियर है। माइनस का एक बचा, हमसे कह रहा है बेच दिए तो तीस रुपए की हानि हुई, तीस रुपए की हानि हुई, तो बताओ उसे कितने संतरे बेचे, यानी कि संतरे का मतलब वस्तु, ये कितनी वस्तुएं सात, ये कितनी वस्तुएं दो, दोनों का कर लो मल्टीप्लाई, यानी कि दोनों का यहां पे हमें एलसीएम लेना होता है, और सात और दो का एलसीएम आ जाएगा चौदह, यानी कि एक वैल्यू आपकी चौदह के बराबर है, एक रुपया आपका चौदह के बराबर है तो तीस रुपया आपका कितने के बराबर हो जाएगा भाई? तीस से मल्टीप्लाई कर दोगे, चौदह त्रिक का बयालीस और एक जीरो। जब एक रुपया चौदह के बराबर तो तीस रुपया चार सौ बीस के बराबर है। पहला ऑप्शन हो जाएगा सही जवाब। बात क्लियर है ना? इस प्रश्न में क्या करते हैं, जो वस्तुएं होती हैं उनका हम एलसीएम लेते हैं। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सभी को समझ में आ गया ना? अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, पांच रुपए में चार के हिसाब से कुछ संतरे खरीदे और सात रुपए में पांच के हिसाब से बेच दिए तो अठारह रुपए लाभ हुआ, बताएं उसने कितने संतरे बेचे। फिर से वैसा ही क्वेश्चन आ गया, रुपए वस्तु रुपए वस्तु, रुपए कितने पांच, वस्तु कितनी चार, बाद में रुपए सात, वस्तु हो गई पांच, अंदर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई चार सत्ते अट्ठाईस माइनस बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई पांच पच्चे पच्चीस। इसको केवल यहीं तक रखना है, यही तो बताया मैंने, जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो उसको केवल यहीं तक रखना है। यानी कि 28 में से आप 25 को घटा देंगे तो आपके पास बचेगा कितना, तीन रुपया। और इनका क्या करोगे आप, वस्तुओं का एलसीएम ले लोगे, यानी कि एलसीएम आ जाएगा चार पंजे बीस, यानी कि तीन कितने के बराबर है, तीन आपका बीस के बराबर है। भाई चार और पांच का एलसीएम कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। एलसीएम लेते हैं वस्तुओं का, तो इसका मतलब तीन कितने के बराबर है, बीस। अट्ठाईस में से पच्चीस गया, तीन बचा, एलसीएम आया बीस, तीन आपका बीस के बराबर है, तो उसे अठारह रुपए का लाभ हुआ है। तो तीन से आप अठारह बनाएंगे, तो तीन से आप कितना बनाएंगे भाई, अठारह। कितना गुना होता है तीन का अठारह, छह गुना। जब यहां आप छह गुना कर रहे हो तो आप यहां भी छह गुना करोगे, तो बीस का छह गुना हो जाएगा भाई एक सौ बीस। एक सौ बीस हो गया ना। तो आपके पास कितने संतरे बेचे, एक सौ बीस संतरे बेचे। सवाल खत्म, क्लियर हो गया ना, किसी कोई दिक्कत नहीं। अब तीन की वैल्यू बीस के बराबर है तो अठारह की वैल्यू भाई एक सौ बीस के बराबर है, तो पहला ऑप्शन सही जवाब है। तो बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया होगा, शेयर भी नहीं किया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया होगा, तो आप ऐसी गलती ना करें, लाइक भी करें, शेयर करें। नए स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के वीडियो पाने के लिए। ठीक है, रेगुलर वीडियो अपलोड करते हैं हम, जिससे कि आपकी एग्जाम की तैयारी बहुत कम समय में और अच्छे से हो पाए। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।